नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल लाइफ साइन्स क्लासेस में चात्रों इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक जो आपकी बोर्ड परिक्षा के लिए बहुत इंपोर्टेंट है हर वर्फ पूछा जाता है बिलकुल आसान भासा में पढ़ेंगे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा तभी यह टॉपिक समझ में आएगा तो आज का टॉपिक है रुधीर वर्गों की वनसागती मनुस में रुधीर वर्गों की वर्गों की वनसागती ठीक है देखिए वनसागती क्या होता है वनसागति का मतलब होता है अनुवांसिक लक्षणों का एक पीड़ी से दूसरे पीड़ी में इस्थानांत्रण होना देखिए जो लक्षण मातापिता में पाए जाते हैं वो लक्षण उसकी संतानों में पहुंच जाते हैं ठीक है तो लक्षणों का मातापिता थे संतानों म किस प्रकार से स्थानांत्रित होते हैं माता-पिता का रुधिरवर्ग क्या है तो कैसे हम बता सकते हैं कि पुत्र का रुधिरवर्ग क्या होगा तो वीडियो को इसकी मत कीजेगा आंतर तक जरूर देखेगा एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था लैंड स्टीनर कार्ल मिलर रुधिरवर्ग कर प्रकार से उसिस्टम के नुसार मनुफ में चार प्रकार के रुधिरवर्ग पाये जाते हैं किसके अनुसार कारल लैंड स्टीनर के ABO blood group system के अनुसार मनुस में चार प्रकार के रुधिर वर्ग होते हैं A blood group, B blood group, AB blood group और O blood group तो आईए हम समझते हैं कि A blood group कौन सा blood group होगा, B कौन सा होगा, AB कौन सा होगा और O blood group कैसा होगा, देखिए मनुस में जो blood होता है, blood के दो भाग होते हैं एक भाग होता है जिसको हम कहते हैं hematokrit, पहले भाग को क्या कहते हैं hematokrit hematokrit ठोस भाग होता है जिसमें RBCs, WBCs और platelets होती है और दूसरा जो तरल भाग होता है इसको कहते हैं plasma hematokrit का जो अधिकांस भाग होता है वो RBCs होती है RBCs की संख्या कितनी होती है, इनका जो percentage होता है लगबग ये 55,75 RBCs पाए जाती है 55,5,0,000 BPM, RBCs होती है सबसे आधिक संख्या में RBCs पाई जाती है इसमें Hemoglobin होता है इसलिए ये लाल रंकी होती है और इन K Τो land studentern ने बताया, इनका सरश रम की सहतह पर entercios पाए जाता है यहाँ पर हम चार प्रकार की RBC बना रहे हैं इन्हों ने बताया कि मनुस में ऐसे मनुस जिए बलड की सभी RBC पर ऐसा नहीं कि कुछ RBC पर A इंटीजφों हो कुछ RBC पर B इंटीज़ों हो जितिनी भी RBC बलड में पाई जा रही है तो ऐसा blood group A blood group पहलाएगा हम antigen A को कुछ इस प्रकार से denote करते हैं तो ये कौन सा blood group होगा ये blood group होगा A कौन सा A blood group क्यों होगा क्योंकि इसकी RBC पर antigen A पाये जाता है जिस RBC पर B antigen पाये जाता है B antigen को हम इस प्रकार से denote कर रहे हैं तो ये blood group B होगा मतलब अगर RBC पर antigen A उपस्तित है तो blood group A RBC की सतह पर antigen B उपस्तित है तो वो हो जाएगा blood group B और अगर RBC की सतह पर A antigen और B antigen मतलब दोनों antigen एक साथ पाए जा रहे हैं तो वो blood group होगा A B blood group होगा ठीक है अगर RBC पर कोई antigen नहीं है इस RBC पर कोई antigen नहीं है तो ये blood group हो जाएगा O blood group तो antigen A और B की उपस्तिति के आधार पे ही Karl Land Steiner ने ABU blood group system बनाया और ABU blood group system के अनुसार चार प्रकार के blood group होते हैं A, B, AB और O जिस RBC की सतह पर antigen A होगा उसे A blood group कहेंगे जिस की सतह पर antigen B होगा उसे B blood group कहेंगे जिस RBC की सतह पर antigen A और B दोनों होगे उसे AB blood group कहेंगे और जिस RBC की सतह पर कोई antigen नहीं होगा उसे O blood group कहेंगे तो ये चार प्रकार के blood group human में पाये जाते हैं अब इसको हमें एक chart के माद्धेम से यहां समझते हैं ठीक है देखिए चार प्रकार के एंटीजन, दो प्रकार के एंटीजन होते हैं और इससे चार प्रकार का ब्लड ग्रूप बनता है अगर RBC की सतह पर एंटीजन A है तो उसका ब्लड ग्रूप होगा A अगर RBC की सतह पर एंटीजन B है तो ब्लड ग्रूप B RBC की सत्य पर antigen AB है तो blood group AB और अगर कोई antigen नहीं है तो blood group O होगा ठीक है तो antigen के against हमेशा antibody बनती है ये antibody कहां पाई जाती है रक्त के plasma में तो समान antigen के लिए समान antibodies नहीं होती है तो यहां पर जो antigen A है इसकी plasma में antibody B पाई जाएगी और antigen जो blood group B है जो antigen B है उसके against जो antibody बन रही है वो plasma में पाई जाएगी वो कौन से antibody होगी AB blood group में कोई antibody नहीं होगी और चुकि O blood group में antigen यहां पर नहीं है इसलिए इसकी plasma में दोनों प्रकार की antibody A और B पाई जाएगी तो ये हो गया 4 प्रकार के blood group और इसमें कौन से antigen और कौन कौन से antibody होती है इसको अब यहां से समझ सकते हैं ठीक यही चीज चित्र के माध्यां से दिखाए गया है ये है RBC तो RBC की सतह पर ये जो pink color का spike दिख रहा है ये A antigen को सोगर रहा है तो RBC की सतह पर अगर ये A antigen है सिर्फ A antigen तो blood group हो जाएगा A ठीक है और अगर RBC की सतह पर एक green color का spike दिख रहा है ये पाय जा रहा है यानि कि B antigen है तो blood group B होगा और अगर RBC की सतह पर दोनों यानि कि A और B दोनों antigen एक साथ पाय जा रहे हो तो blood group A भी होगा ये RBC की सतह पर कोई antigen नहीं पाय जा रहा है तो blood group O होगा तो ये चार प्रकार के blood group होते हैं जो human में पाये जाते हैं और यही blood group एक PD से दूसरे PD में इस्थनांत्रित होते हैं तो आईए समझते हैं कि blood group एक PD से दूसरे PD में किस प्रकार से इस्थनांत्रित होते हैं तो इनकी वनसागती का आद दिन सबसे पहले किसने की यह था बंस्टीन ने बंस्टीन ने बताया कि जो blood group है ABO blood group system है इतमे जो antigen बन रहे हैं ये antigen एक विशेष प्रकार के genes के द्वारा नियंत्रित होते हैं आई से डिनोड करते हैं capital I से capital I का जो पूरा नाम है यह है isoagglutinogen उसी के नाम पे इसको बताया गया है I gene ठीक है तो gene आपको मालूम है कि gene हमेशा जोड़े में पाया जाता है ठीक है और इनके कितने allils हैं? तीन allils हैं कौन-कौन से allils हैं? पहला allil है I, A दूसरा allil है I, B और तीसरा allil है I, O I, O को हम small i से भी denote करते हैं तो तीन allils हैं और इन्हीं तीनों allils के द्वारा blood group का determination होता है अब देखिए इन genes का काम क्या है? जो I, A gene है यह R, B, C की सतह पर antigen A बनाती है I, B gene है यह R, B, C की सतह पर antigen B बनाती है I, O gene R, B, C की सतह पर कोई antigen नहीं बनाती है तीन प्रकार के allils हैं A, B, और O तो A gene होगा A antigen बनाएगा B gene B antigen और O gene कोई antigen नहीं बनाएगा ठीक है? अब देखिए हमने भी बताया कि genes से हमेशा जोड़े में पाये जाते हैं यानि कि दो allils एक साथ में होते हैं यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि I, A और I, B genes ये I, O gene के लिए प्रभावी होते हैं I, A और I, B genes किसके लिए प्रभावी होते हैं? I, O gene के लिए अगर आपने Mendel के प्रभाविता के लिएम पढ़ा है तो आप दोधन समझ गए होंगे कि अगर जोड़े में I, A और I, O है तो प्रकटन किसका होगा? सिर्फ A का प्रकटन होगा O का प्रकटन नहीं होगा क्योंकि A, O के उपर प्रभावी है ठीक है? ठीक इसी प्रकटन है I, B, G, N भी O के उपर प्रभावी है यानि जोड़े में अगर I, B, G, N और I, O, G, N है तो यहाँ प्रकटन किसका होगा? सिर्फ B का होगा क्यों? क्योंकि B, O के उपर प्रभावी है और O का प्रकटन नहीं होने देगा तो यहाँ पर ही लिखा गया है कि I, A और I, B, G, N I, O, G, N के लिए प्रभावी होता है लेकिन I, A, G, N और I, B, G, N एक दूसरे के लिए सह प्रभावी होते हैं सह प्रभावी का मतलब ही होता है कि G, N का जो जोड़ा है यह जोड़े के दोनों एलेल्स एक साथ प्रकट होते हैं कोई एल्स किसी के लक्षण का इन्हिविशन नहीं करता मतलब उसको प्रकट होने से रोकता नहीं है अभी यहाँ बताया कि यहाँ प्रकट होने से रोक रहा है I, A और I, O है तो प्रकटन सिर्फ A का होगा यानि RBC की सतह पर एंटीजन A बनेगा लेकिन अगर I, A और I, B दोनों जोड़े में हैं तो दोनों का प्रकटन होगा और एंटीजन A भी बनेगा सतह पर और एंटीजन B भी बनेगा ठीक है तो इनका जो कॉम्बिनेशन है ये 6 कॉम्बिनेशन होते हैं और इसी कॉम्बिनेशन के आधार पे हम बता सकते हैं कि कौन सा ब्लड गुरूप होगा तो इसको बहुत ध्यान से समझेगा देखिए अगर जीन के जोड़े में क्या है I, A और I, B जीन दोनों है I, A और I, B जीन दोनों है तब क्या होगा देखिए ये दोनों साह प्रभावी होते हैं तो R, B, C की सथे पर दोनों एंटीजन बनेगा यानि कि A और B दोनों एंटीजन बनेगे तो ब्लड गुरूप क्या होगा A, B अभी बताया गया कि R, B, C की सथे पर दोनों एंटीजन हो तो ब्लड गुरूप A भी होगा दूसरा क्या है I, A और I, O अब देखिए यहां पर क्या है I, O का प्रकटन नहीं होगा A का प्रकटन होगा तो R, B, C की सथे पर सिर्फ A एंटीजन बनेगा और ब्लड गुरूप क्या होगा A ब्लड गुरूप होगा I, A, I, A तो यहां पर सिर्फ A ही जीन है दोनों तो A का प्रकटन होगा और एंटीजन A बनेगा यानि इसमें भी ब्लड गुरूप A होगा देखिए दोनों कंडीशन में ब्लड गुरूप A बन रहा है तो इसको कहेंगे सम युगमकी इसे कहेंगे सम युगमकी और इसे कहेंगे भी सम युगमकी यही कंडीशन B पर भी लागू होता है अगर I, B और I, O जोड़े में हैं तो यहां पर एंटीजन B बनेगा गलती से यहां A लिख गया है यहां क्या बनेगा एंटीजन B बनेगा और ब्लड गुरूप भी क्या होगा बी होगा ठीक है और अगर जोड़े में दोनों I, B हैं तो R, B, C के सत्य पर एंटीजन B ही बनेगा और ब्लड गुरूप भी होगा यहां भी कंडिशन यह है कि इसको कहेंगे सम युगमकी और इसको कहेंगे विसम युगमकी फिर लास्ट में I, O, I, O देखिए जब जीन के दोनों जीन्स जोड़े में I, O होंगे तब R, B, C की सत्य पर कोई एंटीजन नहीं बनेगा और आपको मालूम है कि R, B, C की सत्य पर अगर एंटीजन नहीं है तो वो O, Blood Group बनेगा क्या होगा? O, Blood Group होगा तो इस कॉंबिनेशन को एक बार दुबार आप द्यान से समझ लीजेगा यह कॉंबिनेशन अगर I, A, I, B है तो A, B, दोनों एंटीजन बनेगे इस कंडीजन में सिर्फ A, एंटीजन बनेगा इसमें B, A, एंटीजन बनेगा इसमें B, एंटीजन बनेगा इसमें B, एंटीजन और जब जोडे में I, O, जीन ही होंगे तो वहाँ पर कोई एंटीजन नहीं बनेगा और blood group O माना जाएगा अब देखिए यहाँ पर एक example है इसको आप solve पर यह क्या है सम युगम की A रुधिरवर्ग वाले पिता और सम युगम की B रुधिरवर्ग वाली माता के संतानों में A B रुधिरवर्ग होगा यहाँ answer बता दिया गया है A B रुधिरवर्ग होगा आप देखिए कैसे होगा सम युगम की सवाल क्या है सम युगम की A रुधिरवर्ग तो A रुधिरवर्ग सम युगम की कब होगा जब जोडे के दोनों जीन पर A जीन उपस्तित होगा ठीक है और सम युगम की B लब जोड़े में दोनों जीन क्या होंगे B तो संतानों में कौन सा रुधिर वर्ग होगा तो इनसे गयमिट क्या बनेगा इनसे गयमिट बनेगा I, A इससे कौन सा गयमिट बनेगा I, A और इनसे कौन सा गयमिट बनेगा I, B यनि कि ये पिता है तो पिता में जो सुक्राडू बनेंगे उसमें IA जीन होगा और माता के अंडाडू में IB जीन होगा और जब निफेचन की परकिरिया होगी तो जाइगोट में IA और IB दोनों जीन्स एक साथ में हो जाएंगे और दोनों का प्रकटन होगा तो RBC की सतह पर एंटीजन A और इ जो इसकी संतान होगी वह AB ब्लड गुरूप वाली होगी कौन सी होगी AB ब्लड गुरूप वाली होगी इसको अपनी कॉपी में लिखके और एक बार इसको अपने आप करके देखिएगा दूसरा एक्जांपल क्या है सम्युगमकी ए रुधिरवर्ग वाले पिता तथा और माता के संतानों में कौन सा रुधिरवर्ग होगा देखिए पिता को सम्युगमकी बताया गया लेकिन माता सम्युगमकी विसम्युगमकी नहीं बताया गया क्योंकि जब और रुधिरवर्ग होगा तो हमेशा वो सम्युगमकी ही होगा चलो फिर इसका जीनो टाइप लिखत अब देखिए इसमें गयमिट क्या बनेगा यनि कि ये क्या है पिता है तो सुक्राण में कौन सा जीन होगा आई ए माता के अंडाडू में कौन सा जीन होगा आई ओ जब निफेचन होगा तो जाइगोट में क्या होगा आई ए और आई ओ जोड़ा बना लेंगे तो यहां बता तो RBC की सतह पर सिर्फ A antigen बनेगा और उस संतान का blood group क्या हो जाएगा उस संतान का blood group होगा A क्योंकि यहां पर सिर्फ A antigen बन रहा है ठीक है किसी प्रकार से एक तीसरा उधारण देखते हैं क्या है A B रुधिरवर्ग वाली माता और O रुधिरवर्ग वाली पिता की संतानों में कौन सा रुधिरवर्ग होगा माता कैसी है A B रुधिरवर्ग की है यानि माता में I A और I B जिनोटाइप होगा ठीक है और पिता O रुधिरवर्ग का है तो इसमें जिनोटाइप क्या होगा I O औ और I-O, अब देखिए, माता है, तो इसमें दो प्रकार के अंडाणू बन सकते हैं, कौन-कौन से, एक तो I-A जीन युक्त बन सकता है, और दूसरा I-B जीन युक्त बन सकता, लेकिन पिता में सिर्फ एक ही प्रकार के स्पर्म बनेंगे, वो होगा I-O जीन युक्त, और I-A जीन युक्त बन सकता है, और B जीन युक्त बन सकता है, अब निफेचन की प्रकारिया में, यदि सुक्राडू I-B जीन से मिलता है, तो कॉंबिनेशन क्या होगा? I-B और I-O, यानि कि ये रुधिरवर्ग हो जाएगा B, B का ही प्रकाटम होगा, और यदि जाड़ों से मिलता है, तो कॉंबिनेशन हो जाएगा I-A, I-O, यानि बलड गुरूप क्या हो जाएगा? A बलड गुरूप हो जाएगा, तो इस प्रसन का उत्तर क्या होगा? A, B रुधिरवर्ग वाली माता, और और रुधिरवर्ग वाली पिता है कि संतानों में कौन सा र कर सकते हैं, तो यह हुआ रुधिरवर्गों की वनसागती, यह वीडियो कैसा लगा? हमें कमेंट करके ज़रू बताइए, मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार